स्वागत है आप लोग का अपने YouTube channel Bhirgunath sir Sanskrit and math में। आज हम आप लोग को सिखाने वाले हैं संस्कृत में अनुवाद, कि संस्कृत में अनुवाद कैसे बनाया जाता है। जिनको यदि संस्कृत में अनुवाद बनाना नहीं आता है तो आज का यह जो वीडियो है आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। मैं हकीकत के साथ कहता हूं आप लोग को, आप लोग को संस्कृत में अनुवाद बनाना आ जाएगा। चलिए तो चालू करते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पुरुष वचन एवं कर्ताओं की सारणी यहाँ पे टेबल बनाया गया है, जिस टेबल में आपको आ, आ, आप लोग देखेंगे कि इस टेबल में पुरुष है, वचन और कर्ता। कहने का मतलब यहाँ पे पुरुष वचन और कर्ताओं की टेबल बनाया गया है, ठीक है, सारणी बनाया गया है। देखिए यहाँ पे पुरुष लिया गया है, यहाँ पे प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, और यहाँ पे वचन भी लिया गया है, जैसे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, क्योंकि हम जानते हैं कि संस्कृत व्याकरण में पुरुष तीन प्रकार के होते हैं और संस्कृत व्याकरण में भी वचन तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। और अब पुरुष और वचन को छोड़कर यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि सह, सह व, यहाँ पे सह तौते, और यहाँ पे रामः रामौ रमा, और यहाँ पे त्वम युवम युयम, जिसको त्वम जुआम जुयम भी पढ़ते हैं, और यहाँ पे दिया है वय अहम अवाम वयम। कहने का मतलब पुरुष और वचन को छोड़कर यहाँ पे, यहाँ पर जो भी संस्कृत जो है या संस्कृत के जो भी अर्थ हैं, यह टोटल क्या है, कर्ताएं हैं। यह टोटल क्या है जी, कर्ता है, ठीक है। चलिए जैसे यहाँ पे देख लो, प्रथम पुरुष के एक वचन में कर्ता लिया गया है सह, जिसका हिंदी वह होता है, और यहाँ पे प्रथम पुरुष के कहने का मतलब बाबू यहाँ पे प्रथम पुरुष के एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में यहाँ पे कर्ता लिया गया है, और यहाँ पे मध्यम पुरुष के एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में कर्ता लिया गया है, और यहाँ पे उत्तम पुरुष के एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में कर्ता लिया गया है, ठीक है। यहाँ पे तीनों पुरुष में वचन के अनुसार यहाँ पे कर्ताएं लिया गया है, ठीक है ना। तो इसीलिए आप लोग को, आप लोग यहाँ पे जब हम यहाँ पे अनुवाद आप लोग को बताएंगे तो आप लोग अनुवाद के साथ साथ यहाँ पे टेबल भी देखेंगे, टेबल पर भी अपना ध्यान लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे इधर आते हैं, इधर ध्यान दीजिए, इधर यहाँ पे लिया गया है औस धातु, जिसका हिंदी होना होता है, और यहाँ पे लट लकार जिसका हिंदी वर्तमान काल होता है, और यहाँ पे दिया गया है क्रियापद या क्रिया। आप इसको यहाँ पे जो भी दिया गया है इसको हम क्रिया नहीं तो क्रियापद भी हम कह सकते हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पे जो हम अनुवाद आज हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं वह अस धातु से होगा और लट लकार में। यहाँ पर आप लोगों को जो हम अनुवाद सिखाने वाले हैं वह अनुवाद अस धातु से लट लकार में सिखाया जाएगा। कहने का मतलब धातु अस होगा और लकार लट लकार होगा वर्तमान काल में, ठीक है। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग एक नजर दौड़ाइए। यहाँ पे अस धातु लट लकार में क्रियापद दिया गया है, अस्ति अस्थ संति, असी अस्थ अस्थ, अस्मि अस्व अस्म, ठीक है।
चलिए एक एक करके हम बता रहे हैं कि कौन पुरुष में एक वचन द्विवचन में क्रियापद क्या है। तो प्रथम पुरुष के एक वचन में क्रिया अस्ति है, प्रथम पुरुष के द्विवचन में क्रिया अस्त है, प्रथम पुरुष के बहुवचन में क्रिया संति है। चलिए उसके बाद मध्यम पुरुष के एक वचन में क्रिया असी है, उसी प्रकार मध्यम पुरुष के द्विवचन में क्रिया अस्थ है और मध्यम पुरुष के बहुवचन में क्रिया क्या है, अस्थ है। चलो अब हम यहाँ पे देखेंगे उत्तम पुरुष के एक वचन में क्रिया अस्मि है, उत्तम पुरुष के द्विवचन में क्रिया अश्व है और उत्तम पुरुष के बहुवचन में क्रिया क्या है, अस्म है। तो हम इस क्रिया पद को हम ऐसे पढ़ते हैं जैसे अस्ति अस्थ संति, असी अस्थ अस्थ, अस्मि अश्व अस्म, ऐसे हम पढ़ते हैं। तो चलिए ज्यादा हम विलंब नहीं करेंगे, अब आप लोग को हम ले चलते हैं अनुवाद सिखाने की ओर, ठीक है, कि हम अनुवाद कैसे सीखते हैं और कैसे उसको जाना जाता है अनुवाद को, ठीक है। एकदम शुरू से, एकदम जड़ से आप लोग को हम सिखाने वाले हैं और पूरा गारंटी के साथ हम कह रहा हूं, गारंटी के साथ कह रहा हूं कि अगर यह वीडियो आज आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तो पूरा गारंटी है कि आप लोग को अनुवाद बनाने में तनिक भी दिक्कत नहीं होगा। आप एकदम बहुत अच्छा तरह से, बहुत बढ़िया से आप लोग अनुवाद सीख जाएंगे, कभी अनुवाद आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। चलिए तो चलते हैं अनुवाद में। तो जैसे यहाँ पे हम यदि प्रथम पुरुष में सबसे पहले हम अनुवाद सिखाएंगे, किसमें, प्रथम पुरुष। सबसे पहले हम प्रथम पुरुष में आप लोग को अनुवाद सिखाने वाले हैं तीनों वचनों में। तो देखो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं प्रथम, प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष में अनुवाद, प्रथम पुरुष में अनुवाद। चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ऐसे कर देते हैं। चलो तो प्रथम पुरुष में हम सबसे पहले अनुवाद सिखाने सिखाने वाले हैं तीनों पुरुष में, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम हिंदी वाक्य एक नंबर में ले लें, यहाँ पे एक नंबर में हम हिंदी वाक्य ले लें कि वह, वह है, वह है। चलिए यहाँ फुल, फुल स्टॉप। देखो तो प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष में अनुवाद, प्रथम पुरुष के एक वचन में अनुवाद यहाँ पे है, ध्यान दो, ध्यान देना। यहाँ पे जैसे एक नंबर में प्रथम पुरुष में हम अनुवाद लिए हैं एक नंबर में, तो हिंदी वाक्य हमने ले लिया वह है, वह है। तो अब हम देखेंगे कि जो हिंदी वाक्य है उसमें हम सबसे पहले हम पकड़ेंगे कि उसमें कर्ता कौन है और क्रिया कौन है। तो यहाँ पे कर्ता वह है, कर्ता क्या है जी, वह है। यहाँ पे जो वह है वही तो कर्ता है ना, यह कर्ता वह है। और यहाँ पे जो है है वह क्रिया है, है क्या है, क्रिया। तो अब हम यह देखेंगे, अब हम यहाँ पे यह पकड़ने का प्रयास करेंगे कि जो वह है किस पुरुष का कर्ता है और कै वचन है, अर्थात कितना वचन है। तो अब हम टेबल पे चलेंगे, कहां पे चलेंगे, टेबल पर। तो टेबल पर देख रहे हैं कि प्रथम पुरुष में, यहां पे अनुवाद प्रथमे पुरुष में है जी जी, यहां पे अनुवाद शुरू शुरू में प्रथम पुरुष में हम सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले टेबल पर हम प्रथम पुरुष को देखेंगे, प्रथम पुरुष को पकड़ेंगे। तो अब इधर प्रथम पुरुष के इधर जैसे हम आएंगे तो सभी क्या है, कर्ता है, सभी क्या है, कर्ता है।
तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रथम पुरुष के जैसे इधर हम बढ़ रहे हैं, जैसे इधर हम जा रहे हैं, तो देख रहे हैं यहाँ पे हिंदी अर्थ, हिंदी में लिखा है अर्थ में वह, हिंदी में क्या लिखा है? वह, और इसके सामने क्या है जी? यहाँ पे संस्कृत शब्द है। कहने का मतलब यहाँ पे जो भी यहाँ पे कोष्ठ में दिया गया है वह हिंदी अर्थ है, किसका? संस्कृत का। तो यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे वह, तो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे हिंदी वाक्य में जो सब्जेक्ट वह है, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा प्रथम पुरुष के एक वचन में वही हिंदी शब्द दिखाई दे, दे रहा है वह। तो इससे यह पता चल रहा है, इससे यह पता चल रहा है कि जो वह है वह प्रथम पुरुष के एक वचन के कर्ता है। यहां पे हमने यही ना पाया जी कि जो वह है, जो हिंदी शब्द जो वह है, जो कि अनुवाद में दिया गया है, जो हिंदी शब्द जो वह है यह कर्ता है, लेकिन किस पुरुष का कर्ता है? प्रथम पुरुष का कर्ता है, क्योंकि प्रथम पुरुष के सामने है, प्रथम पुरुष के एकदम सामने है, देख लो एकदम सामने है प्रथम पुरुष के, और मध्यम पुरुष के सामने ई है, उत्तम पुरुष के सामने ई है। तो प्रथम पुरुष के सामने हम जैसे जा रहे हैं, पहला यहाँ पे हम देख रहे हैं, पहला खाका में से एक वचन के पहला यहाँ पे कोष्टक में देख रहे हैं, तो यहाँ पे वह दिखाई दे रहा है। तो यही वह क्या है? कर्ता है। किस पुरुष का कर्ता? प्रथम पुरुष का कर्ता। अब देखेंगे कितना वचन है, तो देखो तो इसके सामने क्या है, इसके ऊपर क्या है? एक वचन है। तो देखेंगे वह जो वह है प्रथम पुरुष के एक वचन के कर्ता है। तो अब अनुवाद हम बनाएंगे इसको किसमें? संस्कृत में। अनुवाद किसमें बनाएंगे? संस्कृत में। तो अब हम देखते हैं कि वह का संस्कृत क्या होता है। तो वह का संस्कृत क्या होता है? सह होता है। तो यहां पे वह के जगह में हम लिखेंगे इसका संस्कृत क्या? सह। अब यहां पे देखेंगे वह, यहां पे सॉरी, यहां पे देखेंगे है, तो कैसे जानेंगे कि है का संस्कृत कौन है? कैसे जानेंगे कि है का संस्कृत कौन है, माने है का संस्कृत क्या लेंगे? तो देखो यहां पे, यहां पे देखो, अच्छा ओस, अच्छा ओस धातु का हिंदी क्या होता है? होना। ओस धातु का हिंदी होना होता है। तो ओस धातु से जैसे यहां पे, यहां पे सभी, यहां पे नौ गो क्रियापद जैसे बनेगा, तो यहां पे जो भी क्रियापद आएंगे, जैसे देख लो हम बता दे रहे हैं आपको एकदम आसान लगेगा। अब हम यही ना आप लोग को बताने वाले थे कि कैसे हम पकड़ेंगे कि है का संस्कृत क्या होता है। तो देख लो, जैसे यहां पे प्रथम पुरुष के एक वचन में यहां पे देखेंगे अस्ति अर्थात संति है, तो यहां पे देख लो, यहां पे देख लो कैसे अर्थ निकलता है। अस्ति का अर्थ होता है है, यहां पे अस्ति का अर्थ है, देखो लिख दे रहे हैं, यहां पे बिंदु नहीं देना है। और अस्त का हिंदी हो जाता है आपका है, यहां पे बिंदु, क्योंकि अस्ति का मतलब है होता है, वह एक वचन को बता रहा है, और यहां पे जो अस्त है वह द्विवचन को बता रहा है, तो इसलिए यहां पे है में यहां पे बिंदु लगा देंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए ध्यान देना है, यहां पे है में बिंदु नहीं है तो यह एक वचन को बता रहा है, यहां पे है में बिंदु है तो यह द्विवचन को बता रहा है। और यहां पर भी देखिए संति का भी हिंदी होता है है, यहां पर भी बिंदु। तो ध्यान देना, अस्त का मतलब है, संति का मतलब है, लेकिन दोनों में बिंदु है, तो अस्तः द्विवचन को बता रहा है और संति बहुवचन को बता रहा है। तो ई है का मतलब ई है का मतलब द्विवचन और ई है का मतलब बहुवचन, ठीक है। और यहाँ पे है का मतलब सीधे है, सीधे है, यहाँ पे है में बिंदु नहीं है, तो अस्ति का मतलब है, कहने का मतलब एक वचन का बोध करा रहा है, कहने का मतलब एक है। अब यदि आपको इतना भी नहीं मालूम, इतना भी नहीं समझ में आया तो देखिए इसको कैसे समझो। इस है का मतलब समझ लेना है एक है, मां कहने का मतलब एक है, और ई है का मतलब दो है, और ई है का मतलब अनेक है, आ चाहे बहुत है, ठीक है। चलिए अब जैसे हम मध्यम पुरुष के असी अस्त अस में अस्त में आएंगे तो देखो असी का मतलब होता है हो, असी का मतलब हो, और यहाँ पे अस्थ का मतलब भी होता है हो, और यहाँ पे अस्त का मतलब भी होता है हो। तो कहने का मतलब असी मने एक हो, अस्थ मने दो हो, आ अस्त मने अनेक हो, आ चाहे बहुत हो, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलो अब यहाँ पे देखिए उत्तम पुरुष के हम क्रियापद में चलेंगे तो उत्तम पुरुष के क्रियापद एक वचन में है अस्मि, तो इसका हिंदी जो होगा, अस्मि का हिंदी होगा हूं, माने एक हूं, और यहाँ पे अश्व का जो हिंदी हो जाएगा वह हो जाएगा हैं, हो जाएगा हैं, हैं में बिंदु, क्योंकि द्विवचन को बता रहा है। तो अश्व का मतलब, अश्व का हिंदी है हो जाएगा, कहने का मतलब दो है, और यहाँ पे अस्म का मतलब हो जाएगा है, है में बिंदु, ठीक है ना। तो अस्म का मतलब है अर्थात दो हैं। एक बार और शुरू, शुरू से समझिए, अस्ति का मतलब एक है, अस्ता का मतलब दो है, संति का मतलब अनेक है, असी का मतलब एक हो, अस्थ का मतलब दो हो, अस्थ का मतलब अनेक हो, अस्मि का मतलब एक हूं, अश्व का मतलब दो है, अस्मा का मतलब एक है। अब यहां पे आप लोग नहीं ना कहने जाइएगा कि दो हूं, ऐसा तो नहीं ना होता है हिंदी वाक्य जी, तो इसलिए यहां पे हाँ लगा देते हैं। अब यहां पर भी आप थोड़ी ना लिखिएगा कि अनेक हूं, ऐसे तो नहीं ना होता है जी, हिंदी वाक्य ही गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहां पे कहा जाता है कि अनेक है, कहने का मतलब हम लोग हैं, ठीक है। चलिए समझ में आ गया होगा। चलिए अब आते हैं पुनः आप लोग को ले जाते हैं अनुवाद की ओर। चलो तो यहां पे वह है, तो वह क्या है, यहां पे वह, वह करता है, आ है क्या है, क्रिया है, ठीक है। चलिए तो यहां पे हमने देखा कि जो वह जो करता है वह प्रथम पुरुष के एक वचन का करता है। तो अब हम क्या लिखेंगे यहां पे, वह का हम संस्कृत लिख दिए सह, अब है। अब हम कैसे पकड़ेंगे कि है हम कहां से लेंगे। चलिए इतना तो हमको पता चला ना कि है का संस्कृत क्या क्या होता है। तो अब यहां पे लेना है कि कौन चीज वाले, कौन क्रियापद को ले, तो ध्यान देना, ध्यान देना, यहां पे बहुत बेसिक यहां पे शब्द हम समझा रहे हैं, यहां पे हमारे बात को ध्यान दीजिएगा, एक एक बात को ध्यान दीजिएगा। यहां पे हम क्या कहने जा रहे हैं, देखो यहां पे क्रियापद को कैसे पकड़ते हैं, तो कर्ता को देखकर पकड़ा जाता है। क्रिया को हमेशा कर्ता को देखकर लेते हैं। क्रिया, क्रिया किसको देखकर लेते हैं, कर्ता को देखकर लेते हैं। तो सुनो यहां पे, सुनिए, यहां पे यदि कर्ता प्रथम पुरुष का एक एक वचन होता है, कहने का मतलब यदि कर्ता प्रथम पुरुष का एक वचन हो तो क्रिया भी प्रथम पुरुष का एक के वचन होना चाहिए। कहने का मतलब यदि कर्ता प्रथम पुरुष का एक वचन में होता है तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के एक वचन ही होना चाहिए, अर्थात क्रिया प्रथम पुरुष के एक वचन का ही लेंगे। तो चलो पकड़ो तो क्रिया, तो है क्या क्रिया देखो, तो पहले ढूंढो प्रथम पुरुष के एक वचन में, यही ना है जी, प्रथम पुरुष के एक वचन में यही ना है अस्ति जी, अस्ति का मतलब है होता है, देख लो यहाँ पे है है, तो यहीं पकड़ो प्रथम पुरुष के एक वचन ले लो जिसका क्रियापद है अस्ति, तो है का संस्कृत यहाँ पे हो जाएगा अस्ति। एक बार और सुन लीजिए, सुनिए नहीं तो दिक्कत हो जाएगा, एक बार और सुन लीजिए। देखो यह अदम आपका सही अनुवाद माना गया, सही अनुवाद मान गया। देखो तो यहाँ पे देखिए, कर्ता प्रथम पुरुष के एक वचन में है तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के एक वचन ही लगाएंगे, ठीक है। तो देख लो तो यहाँ पे प्रथम पुरुष के एक वचन में क्रिया क्या है, अस्ति है, तो इसलिए अस्ति लगा दिए। समझ में आ गया ना। चलो आगे बढ़ेंगे। चलो अब यहाँ पे हम दो नंबर में लेते हैं। चलो अब द्विवचन में ले लेते हैं। अब अनुवाद जो है द्विवचन में ले लेते हैं। तो अनुवाद जब हम द्विवचन में लेंगे ना तो हो जाएगा वे दोनों, हो जाएगा वे दोनों, वे दोनों हैं। अब यहां पे बिंदु दे दीजिए, यहां पे है में बिंदु। तो अब देखो तो टेबल में ध्यान दो, टेबल पे ध्यान दो, ध्यान दो। तो अब देखो वे दोनों कहाँ हैं, यहीं पे है जी, वे दोनों यहीं पे है ना। तो वे दोनों, अब इसके सामने जाते हैं तो वे दोनों किस पुरुष में आता है, प्रथम पुरुष में आता है, कई वचन, द्विवचन। तो कहने का मतलब जो वे दोनों है वह प्रथम पुरुष का द्विवचन का कर्ता है। तो चलो इतना तो समझ में आ गया ना कि वे दोनों प्रथम पुरुष के द्विवचन का कर्ता है। तो वे दोनों का संस्कृत अब लिख दो, तो वे दोनों का संस्कृत हो जाएगा तौ, इसको तौ पढ़िएगा। अब यहां पे हैं तो अब क्रियापद लिखो, क्रियापद लिखो। तो चलो आपको यहीं पे हमने शुरू में हमने बता दिया कि यदि कर्ता, कर्ता यदि कर्ता प्रथम पुरुष के द्विवचन का रहेगा तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के द्विवचन लेंगे या द्विवचन लगाएंगे। तो प्रथम पुरुष के द्विवचन के क्रिया ले लो, तो यहां पे दे दिया है अस्तः, अस्तः दिया है तो यहां पे अस्तः लिख देंगे। चलिए हो गया आपका, एकदम आसान है ना, आसान अनुवाद। चलो अब तीन नंबर बढ़ते हैं। चलो तीन नंबर में हम अनुवाद लेंगे बहुवचन से, तो हो जाएगा वे सब, वे सब हैं, वे सब हैं, यहां पे बिंदु दीजिएगा। अब देखो वे सब, टेबल पे जाइए, प्रथम पुरुष के अदम अदम सामने देखिए तो वे सब यहां पे है, वे सब देखो तो यहां पे है वे सब। तो अब देखो प्रथम पुरुष के बहुवचन के कर्ता वे सब हैं, है ना, जो वे सब है प्रथम पुरुष के बहुवचन के कर्ता वे सब है। तो वे सब का संस्कृत पहले लिखिए, तो वे सब का संस्कृत क्या होता है, ते होता है। तो वे सब का संस्कृत हो जाएगा ते, ठीक है, और हैं। तो जब कर्ता प्रथम पुरुष के बहुवचन है तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के, देखो यहां पे ध्यान दो, यहां पे क्रिया प्रथम पुरुष के बहुवचन में क्या है, संति है, तो यहां पे संति लगा दो।
एकदम सही हो गया, शांति। चलिए आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है जी। हमने अनुवाद एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में हमने सिखाया, और किस पुरुष से, प्रथम पुरुष से। यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखो, यहाँ प्रथम पुरुष में अनेकों कर्ता होते हैं, अनेकों कर्ता होते हैं, इसलिए इसलिए यहाँ पे इत्यादि लिखा गया है। देखो एक एक वचन में भी इत्यादि लिखे हैं, द्विवचन में भी, द्विवचन में भी इत्यादि लिखे हैं और बहुवचन में भी इत्यादि लिखे हैं। कहने का मतलब प्रथम पुरुष का एक वचन में आ चाहे द्विवचन में आ चाहे बहुवचन में अनगिनत कर्ता होते हैं, कभी वह खत्म नहीं होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ राम पर भी अनुवाद प्रथम पुरुष में बना सकते हैं। जैसे राम, राम है तो इसका हो जाएगा राम अस्ति। जैसे यहाँ पे दो राम है तो रामौ अस्तः, यहाँ पे जैसे अनेक राम है तो रामा संति, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पे और भी कर्ता ले लेके प्रथम पुरुष में और भी कर्ता ले लेकर आप अनुवाद बना सकते हैं, एकदम आसान से, आसान विधि से, ठीक है। चलो, तो आप लोग यदि यह समझ गए होंगे तो एकदम मुझे यकीन है कि आप लोग प्रथम पुरुष में अनेकों अनुवाद बना सकते हैं, ठीक है। क्योंकि प्रथम पुरुष में नहीं, प्रथम पुरुष में ही ना अनेकों अनुवाद बनेगा जी, क्योंकि प्रथम पुरुष में अनेकों कर्ताएं होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आप लोग को सिखाने वाले हैं मध्यम पुरुष में अनुवाद कैसे बनता है, ठीक है। चलिए मध्यम पुरुष में अब सिखाएंगे। चलो अब हम आप लोग को सिखाने वाले हैं कि मध्यम पुरुष में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में अनुवाद कैसे बनाते हैं। चलिए तो सबसे पहले यहां पे हम लिख दे रहे हैं मध्यम, मध्यम पुरुष में, मध्यम पुरुष में अनुवाद, अनुवाद। चलिए ठीक है, चलिए चलो मध्यम पुरुष में अनुवाद अब सीखिए। तो मध्यम पुरुष में अनुवाद, चलिए यहां पर भी हम नंबरिंग एक नंबर से चालू कर रहे हैं। जैसे यहां पे हो जाएगा हिंदी वाक्य लेंगे तो हो जाएगा तुम हो, तुम, तुम, तुम हो। चलो तो देखो हमने यहां पे स्पष्ट लिख दिया है कि मध्यम पुरुष में अनुवाद। तो टेबल पे हमेशा डायरेक्ट आप मध्यम पुरुष में जाइए, टेबल में आप डायरेक्ट मध्यम पुरुष में जाइए। तो जैसे मध्यम पुरुष के हम सामने हम जा रहे हैं दाहिने साइड ओर, तो यहाँ पे पहला खाका मिल रहा है तुम, देखो तो तुम, तो यहाँ पे देखो तुम, यहाँ पे है ना तुम अनु अति में, हिंदी वाक्य में है ना तुम, और यहाँ पर टेबल पर भी, भी तु, तुम है। तो कहने का मतलब यहाँ जो तुम है वह क्या है, कर्ता है, और यहाँ पे जो हो है वह क्रिया है। तो या-, यहाँ पे हम, हम यही देखें, यहाँ पे हमको यह मिला कि जो तुम है वह मध्यम पुरुष के एक वचन का कर्ता है। यहाँ जो तुम है मध्यम पुरुष के एक वचन का कर्ता है, ठीक है। तो क्रिया भी मध्यम पुरुष के एक वचन ही लगाएंगे, ठीक है, हम शुरू में बताए थे, ठीक ना। तो तुम का पहले संस्कृत लिखो, तो तुम का संस्कृत होता है त्वम, तुम का संस्कृत त्वम, और हो, हो तो देखो यहाँ पे मध्यम पुरुष में आता है हो, मध्यम पुरुष में आ रहा है हो, तो क्रिया यहाँ पे क्या लगाएंगे, यहाँ पे क्रिया असी लगा देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो कर्ता है वह मध्यम पुरुष का एक वचन का कर्ता है, तो क्रिया भी मध्यम पुरुष के एक वचन लगेगा। तो देख लो क्रिया मध्यम पुरुष के एक वचन में क्या है, असी है, तो इसलिए यहाँ पे असी लगा देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, समझ में आ, आ रहा होगा जी।
अब दो नंबर में, दो नंबर में हम द्विवचन से अनुवाद ले रहे हैं, तो हो जाएगा तुम दोनों हो, तुम दोनों, तुम दोनों हो। यहाँ पे द्विवचन में हम हिंदी वाक्य ले रहे हैं, तुम दोनों हो। चलो तो देखो मध्यम पुरुष के सामने यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे तो तुम दोनों, यहाँ पे है ना तुम दोनों, तो देखो तो तुम दोनों मध्यम पुरुष के द्विवचन के कर्ता है, है ना। तो अब तुम दोनों का संस्कृत लिख लो, तो तुम दोनों का संस्कृत होता है युवाम, युवाम को हम जुआम भी पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हो, देखो तो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब कर्ता मध्यम पुरुष का द्विवचन में है तो क्रिया भी मध्यम पुरुष का द्विवचन पकड़ लो। तो यहाँ पे मध्यम पुरुष के द्विवचन में क्रिया दिया है अस्थ, आपका एकदम करेक्ट आंसर। चलो करेक्ट अनुवाद हो गया। चलो अब तीन नंबर में, अब तीन नंबर में हम बहुवचन से अनुवाद लेंगे तो हो जाएगा तुम सब, तुम सब, तुम सब हो। तो चलो तो देखो टेबल पर मध्यम पुरुष के इधर आएंगे सबसे दाहिनी बगल, दाहिने बगल, तो दे, देख रहे हैं तुम सब, तो तुम सब क्या देख लो मध्यम पुरुष के बहुवचन के कर्ता है ना तुम सब, तो तुम सब का पहले संस्कृत लिखो, तो तुम सब का संस्कृत हो जाएगा यूयम, इसको जुयम भी पढ़ सकते हैं, यूयम हो। तो देखो डायरेक्ट उत्तम पुरुष के बहुवचन के क्रिया क्या है, अस्थ है, तो यहां पे लगा देंगे अस्थ, ठीक है। चलो चलिए आप लोगों को मध्यम पुरुष में भी अनुवाद समझ में आ गया होगा, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। अब आखिरी जो अनुवाद हम सिखाएंगे वह उत्तम पुरुष में सिखाएंगे। किसमें? उत्तम पुरुष में, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। चलो इसको हम मिटा दे रहे हैं जी। चलिए अब यहां पे सबसे पहले हम लिख दें उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष में अनुवाद, अनुवाद। चलो उत्तम पुरुष में अनुवाद। तो चलिए पहला हम अनुवाद हम यहाँ पे लेंगे उत्तम पुरुष में एक वचन में, तो हो जाएगा मैं, मैं हूं, हो जाएगा मैं हूं। तो देख लो यहां पे हम आ रहे हैं उत्तम पुरुष के, जैसे हम इधर आ रहे हैं दाहिने बगल, तो यहां पे मैं दिखाई दे दिया, दे दिया ना जी। तो मैं क्या उत्तम पुरुष के एक वचन के कर्ता है ना मैं, तो मैं का संस्कृत लिख लो, तो मैं का संस्कृत हो जाएगा अहम, अहम। देखो मैं यहां पे क्या है, कर्ता है, और हूं क्या है, क्रिया है। यहां पे मैं कर्ता हुआ और हूं क्रिया हुआ, तो मैं का संस्कृत हो जाएगा अहम। अब हूं, तो देखो तो जब कर्ता उत्तम पुरुष के, जब कर्ता उत्तम पुरुष के एक वचन में है तो क्रिया भी उत्तम पुरुष के एक के वचन न लेंगे जी, हम बताए हैं ना, यह चीज वह ध्यान देना, यह बतिया ध्यान देना। तो यहाँ पे उत्तम पुरुष के एक वचन के क्रिया हो जाएगा अस्मि, उत्तम पुरुष के एक वचन में क्रिया हो जाएगा अस्मि। अस्मि क्यों लगाए सुन लो, यदि कर्ता, यहां पे देख लो, कर्ता उत्तम पुरुष के एक वचन का कर्ता है तो क्रिया भी उत्तम पुरुष का एक वचन लगाएंगे, ठीक है। चलो अब दो नंबर में हम अनुवाद लेंगे द्विवचन से, तो हो जाएगा हम दोनों हैं, हम दोनों, हम दोनों हैं। चलिए यहाँ पे बिंदु दीजिएगा तब ये सही होगा। तो हम दोनों, देखो टेबल पे आइए, टेबल पे ध्यान दीजिए, उत्तम, उत्तम पुरुष के इधर आएंगे, उत्तम पुरुष के सामने तो हम दोनों हैं, है ना, हम दोनों, तो हम दोनों उत्तम पुरुष के द्विवचन क्या करता है। तो चलो सबसे पहले हम दोनों का संस्कृत लिखेंगे। तो हम दोनों का संस्कृत क्या हो जाएगा? अवाम हो जाएगा, अवाम। अब क्रिया क्या लगा देंगे? क्रिया हम लगा देंगे अस्वह। यहाँ पे अस्वह क्यों लगाए? क्योंकि कर्ता उत्तम पुरुष के द्विवचन है तो क्रिया भी उत्तम पुरुष के द्विवचन होगा। चलिए तीन नंबर में आ जाओ। तो तीन नंबर में अब हम अनुवाद लेंगे बहुवचन में, तो हो जाएगा हम सब हैं, हम सब हैं। चलिए हाँ में बिंदु लगाइएगा। तो हम सब, देखो तो टेबल पे ध्यान दीजिए, उत्तम पुरुष के सबसे दाहिने बगल हम सब है, तो यह क्या है? हम सब उत्तम पुरुष के बहुवचन के कर्ता हुआ, तो हम सब का सबसे पहले संस्कृत लिखिए। तो हम सब का संस्कृत हो जाएगा वयम। वयम को आप वयम भी कह सकते हैं। तो वयम अब हैं, तो है क्या लगा देंगे? अस्मः। अस्मः क्यों लगाए? क्योंकि कर्ता उत्तम पुरुष के बहुवचन है तो क्रिया भी उत्तम पुरुष के बहुवचन होगा। चलिए एकदम सही। चलो आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए एक बार और सुन लीजिए, एक बार और सुन लीजिए, ध्यान दीजिएगा हमारे बात को। अनुवाद अगर आप चाहते हैं कि संस्कृत में हमारा अनुवाद एकदम अच्छा हो जाए, अनुवाद में हम किसी प्रकार का अनुवाद हो हमसे गलत ना हो, तो ध्यान दीजिएगा। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को ध्यान देना है, हिंदी वाक्य में ध्यान देना है। सबसे पहले आपको पकड़ना है कि कर्ता क्या है, ठीक है, और क्रिया क्या है, ठीक है जी। छोटा छोटा अनु-, छोटा छोटा अनुवाद के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि, अ, कर्ता क्या है और क्रिया क्या है। तो यदि कर्ता, यदि कर्ता किसी पुरुष के किसी वचन में रहेगा, माने कर्ता जिस पुरुष का जिस वचन में रहेगा, तो क्रिया भी उसी पुरुष का वही उसी वचन में लगाएंगे। कहने का मतलब यदि कर्ता जिस पुरुष का कितना ही वचन में हो तो क्रिया भी उसी पुरुष का वही वचन में लगाना है, ठीक है, बस। तो चलिए आप लोग को यह अनुवाद, आज का अनुवाद समझ में आ गया होगा। यदि आप लोग को आज का यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, आप लोग अनुवाद अच्छा से सीख गए होंगे, तो इस वीडियो को आज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।